नमस्ते जी, कैसे हैं आप? सावन का महीना चल रहा है और चारों ओर महादेव की कृपा ही कृपा नजर आ रही है। चारों ओर भक्तजन महादेव का नाम ही ले रहे हैं। देश भर बड़े धूमधाम से इस साल सावन मनाया जा रहा है। देखिए ना, समय का पता भी ना चला और आज से ठीक एक हफ्ते में सावन पूर्णिमा आ जाएगी, यानी कि राखी त्योहार आ जाएगा। सावन पूर्णिमा इस बेहद खास, बेहद पावन सावन के महीने का अंतिम तिथि है। इसके बाद शुरू होगा गणपति बप्पा का महीना। जी हाँ, भाद्रपद महीना आने वाला है जब लड्डू गोपाल जी की आराधना यानी जन्माष्टमी मनाएंगे। गणपति बप्पा मोरिया, मंगल मूर्ति मोरिया की गूंज उठेगी जब हम मनाएंगे गणेश चतुर्थी। महालया मनाएंगे, पितरों को प्रसन्न करेंगे, पितरों को श्राद्ध अर्पण करेंगे और उनकी आशीर्वाद लेंगे। फिर आएगा सर्वसृष्टि की माता के नव रूपों की पूजा। साल का बेहद खास समय नवरात्रि मनाएंगे और बढ़ेंगे कार्तिक मास की ओर। देखा आपने, चतुर्मास के पहले मास की ऑलमोस्ट एंड तक आ गए हैं। सावन मास शिव जी को अति प्रिय है। साथ ही इस माह के पूर्णिमा को चांद सोलह कलाओं से युक्त होगा, इसलिए खास करके इस महीने में चांद से रिलेटेड यानी कि चांदी के त्रिशूल, चांदी का ओम, चांदी की डिब्बी, मोती वगैरह खरीद कर घर लाते हैं। इस वीडियो में हमेशा की तरह हम एक बहुत सरल उपाय जानेंगे जिससे उतना ही शुभ फल मिलते हैं जितना चांदी या मोती को सावन के महीने में घर लाने से प्राप्त होते हैं। तो क्या है वो चीज़? भस्म। दोस्तों, आपको पता होगा कि हमारे महादेव जी को भस्म कितना प्रिय है, जिसमें हमें अंत दिखाई देता है, राख दिखाई देता है, उसी में महादेव को नई शुरुआत दिखाई देता है। अंत ही शुरुआत है। तो किसी भी शिव मंदिर से सावन महीने में यानी कि राखी वाली पूर्णिमा से पहले ही शिव मंदिर से भस्म ले आए। ये आप चाहे तो डिब्बी में भर कर ले आए या कागज की एक छोटी पुड़िया में। सावन भर शिव जी की धूमधाम से पूजा होती है। अनेकों श्रद्धालु पूरे लगन और ईमानदारी से मंदिरों में शिव जी की पूजा करते हैं। उसी पूजा का ये बाय प्रोडक्ट होता है, ये भस्म, जिसके कण कण में वो सारा पॉजिटिव एनर्जी समाया होता है। वैसे सावन महीना का हर दिन शुभ होता है, इसलिए आपको वार या तिथि देखने की इसमें कोई आवश्यकता नहीं है और नेक काम में बिल्कुल देरी ना करें। इस भस्म को अपने माथे पर इस तरह तिलक करना चाहिए। दोस्तों, ध्यान रखिए इस बात का, बिंदी या खड़ी रेखा में नहीं। महिलाएं बिंदी पहनती हैं तो बिंदी के ऊपर लगाना है। इसे रोज लगाए दोस्तों, मन को शांत रखता है। जिंदगी के संघर्षों का सामना करने का भरपूर हौसला और ताकत देता है। रोगों से छुटकारा दिलाता है। पाठक को अपने कार्य में सफलता देता है। बच्चों को भी अवश्य लगाए, बुरे नज़र से बचाता है। इसे ना केवल दिन में बल्कि सोने से पहले भी अवश्य लगाया करें। बुरे सपने और रात में बुरी शक्तियों से भी आपकी रक्षा करेगा। इस भस्म में साक्षात महादेव की महिमा छुपी होती है दोस्तों, इसलिए इस बेहद सरल और मुफ्त के उपाय को जरूर आजमाएं और अपने करीबियों को भी जरूर बताएं। हर हर महादेव।